दोस्तों, आप लोग जानते ही होंगे कि जब भी एलआईसी की किस्त आपका आता है तो आपको अपनी किस्त जमा करने के लिए किसी नज़दीकी एलआईसी ऑफिस में जा कर के अपना किस्त आप लोग जमा करते होंगे, जिसमें आप लोग का बहुत सारा टाइम जो है बर्बाद होता होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से phonepe के Application से अपना एलआईसी यानी कि भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड का Premium कैसे भुगतान करेंगे। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। वीडियो पसंद आए या फिर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले तो आप लोग मोबाइल के स्क्रीन पे आ जाएंगे। स्क्रीन में आ जाने के बाद यहाँ पे आप अपने phonepe को ओपन कर लेंगे। जब आप लोग का phonepe ओपन हो जाता है तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे इंश्योरेंस आप लोग को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं bike insurance, car insurance, health insurance हो गया, एक्सीडेंट का हो गया। तो यहाँ पे बहुत सारा इंश्योरेंस में आप लोग को सर्विसेज मिल जाता है। तो यहाँ हम एलआईसी का Premium भरने वाले हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल रहा होगा इंश्योरेंस रिन्यूअल का, तो इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इंश्योरेंस रिन्यूअल का जो है कैटेगरी आ जाता है। तो यहाँ पे आप लोग जिसका भी इंश्योरेंस करने वाले हैं, यानी कि कार का रिन्यूअल करने वाले हैं या फिर बाइक हो गया या फिर हेल्थ का करने वाले हैं, तो फिलहाल हम यहाँ पे लाइफ का करने वाले हैं। तो यहाँ पे लाइफ का जो ऑप्शन मिल जाता है इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने ऑल बिलर का नेम यहाँ पे शो हो जाता है। तो जिसमें भी आप लोग Premium ले रखे हैं उसको क्लिक कर लेना है। जैसे कि हम यहाँ पे एलआईसी में Premium करवा रखे हैं तो हम यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं यहाँ पे कुछ डेटा आप लोग को फिल करने का रहता है। जैसे फर्स्ट में आप लोग यहाँ पे पॉलिसी नंबर को इंटर कर लेंगे। उसके बाद आप लोग का ईमेल आईडी क्या है, ईमेल आईडी को यहाँ पे फिल कर लेना है। एंड यहाँ पे आप लोग डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ में आप लोग उसे ही सेलेक्ट करेंगे जब आप लोगों ने एलआईसी का Premium ले रखा था, जब ले रहे थे उस टाइम जो है आप लोग को रिसिप्ट मिला होगा, उसी में जो डेट ऑफ बर्थ दिया होगा उसी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। याद रखना है कि आप लोग का आधार में जो डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करना है। एलआईसी के रिसिप्ट में जो दिया है डेट ऑफ बर्थ उसी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जब ये सब डेटा को आप लोग भर लेते हैं तो नीचे यहाँ पे आप लोग को कंफर्म का एक आइकन मिल जाता है, इस आइकन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग क्लिक कर लेते हैं आप लोग के सामने यहाँ पे सारा डेटा शो हो जाता है, यानी कि एलआईसी का Premium किनके नेम से है, नेम यहाँ पे शो हो जाता है, पॉलिसी नंबर क्या है, पॉलिसी नंबर देखने को मिल जाता है, आप लोग का अमाउंट कितना ड्यूज है वो भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब आप लोग नीचे देख रहे होंगे प्रोसीड टू पे का एक आइकन मिल जाता है, इस आइकन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग के सामने जो है यहाँ पे अकाउंट नंबर शो हो जाता है कि आप लोग कौन से अकाउंट नंबर से जो है आप लोग Premium भरने वाले हैं।
उसको यहाँ पे टिक कर लेना है। उसके बाद पे वाले आइकन पे क्लिक कर लेंगे। पे वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग कुछ टाइम तक का वेट कर लेंगे, यानी कि पेमेंट को कंप्लीट होने दे लेंगे। जब आप लोग का पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुली सक्सेस हो जाता है, यानी कि पेमेंट जमा हो जाता है, तो नीचे यहाँ पे डन वाले आइकन पे क्लिक कर लेंगे। अब आप लोग को यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन आईडी मिल जाता है, साथ में यहाँ पे यूटीआर नंबर भी मिल जाता है। अब यदि आप लोग रिसिप्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो देख रहे हैं एक आप लोग को आइकन मिल जाता होगा व्यू रिसिप्ट का, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने जो है यहाँ पे एलआईसी का रिसिप्ट जनरेट हो जाता है। अब यहाँ पे नीचे डाउनलोड वाले आइकन पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कर लेने के बाद इसका एक कॉपी जो है आप लोग प्रिंट करके अपने पास रख लेंगे। तो इस तरह से जो है आप लोग घर बैठे ही अपने मोबाइल से लाइफ इंश्योरेंस का Premium भर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे जो है किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन से एलआईसी का Premium भरा जाता है। अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह का न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।